जय किसान, मैं आपका रवि आजाद। साथियों, तीन कृषि कानूनों की वापसी, बाकी तमाम मांगों और मुद्दों पर मोदी सरकार, भारत सरकार से संयुक्त किसान मोर्चा का लिखित समझौता हुआ। लेकिन बड़े शर्म और अफसोस की बात है कि इतना समय बीतने के बाद भी जो मोदी सरकार ने देश के किसानों से तमाम मांगों और मुद्दों पर जो वादे किए, सरकार उस, उससे पलट गई है। सरकार ने किसानों के साथ विश्वासघात किया, बीजेपी ने किसानों को धोखा देने का काम किया। संयुक्त किसान मोर्चा की 15 जनवरी की मीटिंग में समीक्षा करने के बाद यह निर्णय लिया गया कि ना तो मुकदमा वापसी पे काम हुआ, ना मुआवजा शहीद किसानों को देने पर कोई काम हुआ, ना गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र टेनी की पद से बर्खास्तगी हुई, ना एमएसपी पे कमेटी बनी, ना बिजली बिल की वापसी पर कोई काम हुआ। पूरे देश के किसानों में रोष है। संयुक्त किसान मोर्चा ने तय किया कि 31 जनवरी को विश्वासघात दिवस के रूप में देश के सभी जिला मुख्यालयों, तहसील मुख्यालयों पर संयुक्त किसान मोर्चा के सभी घटक और संगठन, सभी नौजवान किसान, माताएं, बहनें जो पॉइंट स्थानीय स्तर पर तय कर रखें वहां बड़ी संख्या में इकट्ठे हों और प्रदर्शन करते हुए मोदी सरकार का पुतला जलाते हुए माननीय राष्ट्रपति महोदय के नाम ज्ञापन सौंपने का काम करें। मेरी सभी से अपील है कि समय बहुत कम है, जोरदार तैयारियां करें। हरियाणा में भी जोरदार तैयारियां 31 जनवरी के प्रदर्शनों को लेकर के की जा रही है। हरियाणा में भूमि अधिग्रहण में संशोधन जो हुए उनकी वापसी और इसी के साथ में जो संपत्ति क्षति विधेयक है उसकी वापसी का मुद्दा भी 31 जनवरी के विरोध प्रदर्शनों में शामिल रहेगा, ज्ञापन में शामिल रहेगा। मैं सभी साथियों से अपील करता हूं कि 31 जनवरी जो मोदी सरकार के लिए अंतिम अल्टीमेटम है, अगर लिखित मांगों को पूरा नहीं किया गया तो फिर संयुक्त किसान मोर्चा दोबारा आंदोलन शुरू करने की घोषणा करेगा और मिशन उत्तर प्रदेश उत्तराखंड जोरदार तरीके से चलेगा और सभी किसानों से, सभी राज्यों के मतदाताओं से यह अपील और निवेदन करेगा कि बीजेपी का सुपड़ा साफ किया जाए। इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।